आज कर फिल्मों का हेट आना बहुत मुश्किल हो गया है एक अच्छी फिल्म के लिए एक अच्छी स्क्रिप्ट का होना और एक अच्छी स्टार कास का होना जरूरी होता है और आज हम बात करेंगे ऐसे ही कुछ फिल्मों के बारे में जिसमें स्टार ने अपनी आक्टिंग क साथ साथ अपनी रैपिंग का भी हुनर दिखाया है रनवीर सिंग के फिल्म गलीबॉय ने रनवीर एक रैपर के रोल में नज़र आए थे और फिल्म के ज्यादा तर रैप सॉंग खुद रनवीर ने ही गाए हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि रनवीर से पहले भी कई बॉल छेंडाला गाना गाया था ती घंड रा यही अगना रिलीस होते ही सूपर हिट हो गया था लेकिन इसके अलावा आमिर ने फिल्म दंगल में धकड गाने में रैप किया था अभिषेक बच्चन ने भी रैप किया है अभिशेक ने अपनी फिल्म बलॉफ मास्टर के गाने एक मैं और एक तू में रैप किया था अमिता बच्छन अमिता बच्छन इतनी फिल्मों में अपनी आवाज दे चुके हैं कि रैप कैसे नहीं किया होगा इन्होंने अपनी फिल्म अलादिन के एक गाने में रैप किया था वैसे इसके अलावा उन्होंने टाटा स्काय एड फिल्म के लिए भी रैप किया है अक्षिकुमार ने भी फिल्म चाननी चोक टू चाइना के टाइटल सॉंग में रैप किया था जो की लोगों को काफी पसंद आया था वरुन धवन फिल्म हम्ती शर्मा की धुलनिया के गाने लखी तू लखी मैं ने वरुन धवन ने रैप किया था इसके अलावा एभी सीडी टू के हैपी बर्दे गाने में भी वरुन ने रैप किया था वैल तो यह है वो स्टार जो फिल्म में एक्टिंग के साथ साथ अपनी रैपिंग का भी हुनर दिखा चुकी है इस वीडियो में इतना ही मैं योगता शेर्म अगर आप यह वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो वहारे पेज को लाइक कीजिए अगर यह वीडियो आप यूटूब पर देख रहे हैं तो उमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भुलिए झाल झाल